Hello guys, welcome back to this channel. So guys, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों के पास Vivo T3 Pro 5G mobile phone और आप अपने इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock का यूज़ करना चाहते हो या फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो fingerprint lock है उसे सेट करना चाहते हो, तो आप किस तरीके से अपने इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint lock को सेट करके उसका यूज़ कर सकते हो। आज के इस वीडियो में आप लोग को इसी की जो सेटिंग होती है उसके बारे में बताने वाला हूँ और यहाँ पर fingerprint को लगा के उसका टेस्ट करके भी दिखाने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है। सो आपको वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना है। सो गाइस, आपको इस फ़ोन में fingerprint lock को सेट करने के लिए सबसे पहले तो आपके फ़ोन की जो सेटिंग होती है उसे ओपन करना होगा। आप जैसे फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको आपके फ़ोन की जो सेटिंग होती है वो शो होगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली से स्वाइप करके नीचे आना होगा। आप जैसे नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको सिंपली से एक ऑप्शन होगा सिक्योरिटी का। तो ये जो सिक्योरिटी का ऑप्शन है आपको सिंपली से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके के ऑप्शन मिलेंगे जिसमें आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है। नीचे आते ही आपको यहाँ पर एक fingerprint का ऑप्शन होगा। तो ये जो fingerprint का ऑप्शन है आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना होगा। आप जैसे fingerprint पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी फ़ोन की होम स्क्रीन का जो भी लॉक होगा वो लॉक आपको दे देना होगा। आप जैसे लॉक यहाँ पर दोगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे कोने में एक ऑप्शन होगा स्टार्ट एनरोलमेंट का, तो आपको इस पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको जिस भी फिंगर को सेट करना है उस फिंगर को सिंपली जो सेंसर होता है fingerprint का वहाँ पर आपको स्कैन कराना है। स्कैन कराते टाइम आपको एक बात का ध्यान देना है कि आपको जब तक फिंगर को स्कैन कराना है जब तक कि नीचे कुछ इस तरीके से डन का बटन ना आ जाए। डन का बटन आती है आपको डन पे एक बार क्लिक करना है, आपके फ़ोन में fingerprint lock लग जाएगा और आप यहाँ पर काफ़ी आसानी से फ़ोन लॉक कर पाओगे। सो गाइस, वीडियो इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर आपको वीडियो में कोई भी समझ में ना आए तो आप कमेंट ज़रूर से कर दीजिएगा। Thanks for watching.